संख्या पैटर्न, Number पैटर्न को पहचानना। इस वीडियो में हम सीखेंगे संख्या पैटर्न को देखकर नियम पहचानना और संख्या पैटर्न के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना। यह गुरप्रीत आज घर पर बैठे-बैठे क्या कर रहा है? खेलने भी नहीं गया। इतनी मोटी किताब में यह पढ़ क्या रहा है? लो, गुरप्रीत का दोस्त समक्ष भी आ गया।
गुरप्रीत, क्या बात है? खेलने नहीं चलना।
यार, मैं आज ना नंबरों से खेल रहा हूँ।
नंबरों से?
हाँ, देखना। मैंने टाइम पास करने के लिए ये टेलीफोन की डायरेक्टरी देखनी शुरू की तो मुझे एक खास पैटर्न नज़र आया।
वह क्या?
हमारे देश के चार महानगरों का कोड है शून्य एक एक, शून्य दो दो, शून्य तीन तीन और शून्य चार चार।
अरे, ये पैटर्न तो याद रखने में भी आसान है।
बच्चों, खेलने नहीं गए?
नहीं पिताजी, मैं इस किताब में नंबरों के पैटर्न देख रहा था।
अच्छा, तुम्हें पता है कि नंबर्स के साथ हम कई तरह से पैटर्न बना सकते हैं। यह देखो, इस तालिका में कुछ नंबर्स और रिक्त स्थान दिए गए हैं। तुम दोनों एक-एक करके इन रिक्त स्थानों को भरो।
हम्म, यह है तीन अंक की संख्या। गिनती के नंबर 534, 535, तो अगला है 536।
सही, पर तुमने पहला वाला रिक्त स्थान तो भरा ही नहीं।
अंकल जी 534 से पहले आएगा 534 घटा एक मतलब 533।
और फिर 538 के बाद पाँच सौ उनतालीस।
हाँ, और फिर 540।
वाह, तुम दोनों ने तो एकदम से इस पैटर्न के नियम को पहचान लिया। अब ये पैटर्न बूझो तो जानू। बच्चों, आप वीडियो को रोककर इस पैटर्न के नियम का पता लगा सकते हैं।
दाईं ओर के नंबरों को देखो, ये कैसे एक पैटर्न में दिखाई दे रहे हैं। पहले एक एक बार, फिर एक दो बार है, माने ग्यारह है, और फिर एक तीन बार, यानी एक सौ ग्यारह है, और उसके बाद एक चार बार, यानी एक हज़ार एक सौ ग्यारह आया है। यह पैटर्न बनाने में कौन से नियम का इस्तेमाल किया गया है? शून्य गुना नौ हुआ शून्य, जमा एक हुआ एक, फिर एक गुना नौ हुआ नौ, जमा दो हुआ ग्यारह, फिर बारह गुना नौ किया तो हुआ एक सौ आठ, जमा तीन हुआ एक सौ ग्यारह। तो इस नियम से अगली संख्या होगी एक सौ तेईस, जिसको नौ से गुना किया जाएगा। वह होगा एक हज़ार एक सौ सात, फिर उसमें जोड़ेंगे चार तो होगा एक हज़ार एक सौ ग्यारह। बाईं तरफ़ नंबर नौ हर बार गुना हुआ है। पहले गुना हुआ शून्य से, फिर एक से, फिर एक दो अंकों वाली संख्या यानी बारह से। तो इस नियम से अगली संख्या होगी एक तीन अंकों वाली संख्या यानी 123, जिसको नौ से गुना किया जाएगा।
बहुत अच्छे।
और देखो, जमा किए जाने वाली संख्याएँ हैं गिनती के नंबर। एक, दो, तीन। तो इस नियम से अगला नंबर होगा चार। अंकल जी, आज तो नंबर्स का खेल खेल लिया हमने।
हाँ, बिल्कुल सही।
बच्चों, आज हमने सीखा संख्या पैटर्न को देखकर नियम पहचानना और संख्या पैटर्न के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना।